Hello friends, welcome to mast dishes. तो चलिए आज बनाते हैं झटपट वाले खस्ता khajurbiskit. जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इसे बस पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये भी हमने एक कप के करीब गेहूँ का आटा लिया है। आप इसकी जगह मैदा भी यूज कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे आधा कप के करीब बारीक वाली सूजी। अगर मोटी वाली है तो आप इसे जार में डाल के ग्राइंड भी कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग शुगर। जिस कप से हमने आटा लिया था उसी कप से हमने शुगर पिसी हुई ली है। फिर इसमें डालेंगे चार टेबल स्पून के करीब तिल, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। फिर ये हमने चार टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ऑयल डाला है मोयन के लिए। इससे बहुत ही ज़्यादा खस्ता बन के तैयार होते हैं। आप ऑयल की जगह घी भी डाल सकते हैं या डालडा भी डाल सकते हैं। फिर इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे इस तरह से। इसको अच्छे से मोयन लगा के तैयार करना है। तो ये देखिए अभी मोयन लग के तैयार हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक सख्त सा डो लगा के हमें तैयार करना है। बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं लगाएंगे, थोड़ा सा हार्ड लगा के तैयार करेंगे। इससे बिस्किट बहुत ही ज़्यादा अच्छे बन के तैयार होते हैं। फिर इसके बाद ढक के हम दस मिनट के लिए रख देंगे, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो ये भी फूल चुकी है। अब थोड़ा सा डो लेके इसको अच्छे से इस तरह से स्मूथ कर लेंगे। थोड़ा सा लंबे शेप में इस तरह से हम बना के तैयार करेंगे लोई को अपने, जिससे कि खजूर वाले बिस्किट का जो शेप होता है वो बहुत ही अच्छे से आता है। और बिल्कुल अच्छे से स्मूथ कर लेंगे, जिससे कि बिस्किट हमारे बिल्कुल क्रैक फ्री बन के तैयार हो। फिर एक शार्प नाइफ की हेल्प से इस तरह से कट कर लेंगे, शेप दे देंगे। आगे का थोड़ा सा पोर्शन कट करके निकाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छे से शेप आता है। तो ये देखिए इस तरह से हमने कट कर लिया। साइड में जो हल्का सा फैल रहा है उसको हाथों से अच्छे से सेट कर देंगे। थोड़ा सा शार्प नाइफ से ही कट करें, इससे कभी-कभी क्या होता है फैलने का डर बिल्कुल भी नहीं रहता। तो ये देखिए इजीली हम इस तरह से कट कर लेंगे। आप इसे किसी भी फेस्टिवल में भी बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए बना के तैयार कर लिए। अब इधर पैन में ऑयल ले लिया, इसमें थोड़ा सा डो डाल के हम चेक करेंगे, अच्छे से गर्म हो चुका है। बहुत ज़्यादा हमें हाई फ्लेम पे इनको नहीं पकाना है, बिल्कुल हल्का सा बबल्स आने तक हमें गर्म करना है ऑयल को। तो इस तरह से हम फिर डाल देंगे। डालने के बाद जिससे कि हल्के हल्के से बबल्स आना स्टार्ट हो जाए। और डालने के बाद इसे एक साइड से हमें दो से तीन मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें पकाना है, जिससे कि ये अच्छे से पक जाए, एक साइड लाइट गोल्डन कलर आ जाए बढ़िया से। तो ये देखिए अभी एक साइड बढ़िया से लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। अब दूसरी साइड भी हम पका लेंगे और इनको हम लो फ्लेम पे ही पकाएंगे, क्योंकि थोड़ा सा मोटे होते हैं तो इनको पकने में भी टाइम लगता है। अगर हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो ऊपर ऊपर तो पक जाएंगे, अंदर ये कच्चे रह जाते हैं। तो इस तरह से हम दोनों साइड अच्छे से अलटते पलटते हुए बढ़िया से गोल्डन कलर आने तक पका लेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड बढ़िया से गोल्डन कलर आ चुका है। इसी तरह हमें पका लेना है। अब इनको हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसी तरह एक एक करके सारे बैच हम फ्राई करके निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारी ये स्वीट की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो ये देखिए अभी हमने सारे बना के निकाल लिए हैं और ये इतने ज़्यादा खस्ता और टेस्टी बन के तैयार होते हैं कि आप एक बार हल्का सा भी प्रेस करोगे तो ये बिल्कुल टूट जाएंगे।
बिल्कुल मेल्ट एंड माउथ बन के तैयार होते हैं और बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं। आप इसे चाय के साथ फिर या फिर हल्के फुल्के भूख में भी इसे इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही yummy लगते हैं। आप इसे एक से दो महीने तक आराम से स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते और फ्लेवर और टेस्ट दोनों बहुत ही अमेजिंग आता है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर भी करिएगा। Thank you for watching. कल फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.